हेलो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए मथुरा के पेड़ों की रेसिपी। पेड़े सभी के फेवरेट होते हैं, बच्चों के खासकर ज़्यादा पसंद होते हैं। अगर हम स्वीट शॉप में जाएँगे तो हमें वेराइटी के पेड़े देखने को मिल जाएँगे, लेकिन मथुरा के पेड़ों की बात ही कुछ और होती है, क्योंकि इसे बनाने का तरीका भी बहुत डिफरेंट होता है, इसीलिए वो खाने में ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। बनाने में वैसे आसान ही है। आज के जो पेड़े हमने बनाए हैं वो दूध के साथ बनाए हैं, मतलब दूध का खोया, उसमें जो बूरा डलता है, उसमें जो कैरामल शुगर डलती है, हर एक रेसिपी हमने आगे वीडियो में डिटेल में देखी है। तो ये बनाने में आसान है, खाने में टेस्टी है और डिटेल रेसिपी एंड तक ज़रूर देखें। और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएं।
हेलो फ्रेंड्स, मैं वैशाली और स्वागत है आपका Cook with Vaishali में। और अगर आपको मेरी रेसिपीज पसंद आती है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी।
और मथुरा के पेड़े बनाने के लिए हमें चाहिए फुल फैट मिल्क एक लीटर। हमने पैकेट वाला मिल्क यूज़ किया है, यहाँ पे मैंने बफेलो मिल्क यूज़ किया है, एक लीटर लिया है। मिल्क गाढ़ा होना चाहिए, फ्रेश होना चाहिए। मिल्क को हमने कढ़ाई में निकाल लिया है। अब हम गैस को ऑन कर देंगे और मीडियम फ्लेम पे इसे पकाते रहेंगे, क्योंकि हमें मिल्क को रिड्यूस करना है, इसी का हमें खोया बनाना है। अब ये खोया बनाने की प्रोसीजर जो होती है, जब आप इसको कंटिन्यूसली स्टर करते रहेंगे तब मीडियम फ्लेम पे पकाएं। अगर आप इसे ओकेजनली स्टर करेंगे तो लो फ्लेम पे पकाएं, क्योंकि लो फ्लेम पे ये आसानी से पकता रहेगा, मिल्क जलेगा भी नहीं। अब ये मिल्क में बॉईल आ चुका है तो इस कढ़ाई को हम शिफ्ट कर देंगे दूसरी बर्नर के ऊपर और इस बर्नर पे हम बनाएंगे बूरा। चीनी से जो बूरा बनता है वो हम बनाने वाले हैं अब, इसीलिए मैंने कढ़ाई को लो फ्लेम पे गरम किया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधा कप चीनी, लेकिन आधा कप चीनी नहीं लगने वाली, मैं इसमें से थोड़ी सी बचाऊंगी, ज़्यादा मीठे पेड़े अच्छे नहीं लगते। मैंने दो टेबलस्पून चीनी बचा के रखी है। अब मैं तीन टेबलस्पून पानी डाल रही हूँ चीनी में, क्योंकि ज़्यादा पानी डालेंगे हमें उतना ही टाइम लगेगा इसे रिड्यूस करने में। चीनी का बुरा बनाना है। बुरा बनाते समय क्या होता है, जब ये चीनी पकती है इसकी हम चाशनी बनाते हैं तो चाशनी की स्टेज होती है, एक तो एक तार की चाशनी होती है, दो तार की होती है, फिर गोली वाली चाशनी होती है। तो हमें इस चाशनी को इतना ज़्यादा पकाना है कि इसमें झाग आना शुरू हो जाए और झाग जब आता है तभी इसका बूरा बनता है। तो इसे शॉर्ट में बताने जाऊंगी तो गाढ़ी चाशनी हमें बनानी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि चाशनी हमारी बहुत ही गाढ़ी हो चुकी है, क्योंकि हमने पानी भी कम डाला था, इसीलिए ज़्यादा वक्त भी नहीं लगता है। इसमें अब बड़े-बड़े बबल्स आने लगे हैं, तो बबल्स बड़े-बड़े आने लगेंगे, फिर वो कम होते जाएंगे, फिर इसका झाग आना शुरू हो जाएगा। इस स्टेज पे क्या करना है, कंटिन्यूसली स्टर करते रहना है, गैस की फ्लेम को लो ही रखना है।
तभी ये बढ़िया से बुरा बन जाएगा। तो मार्केट में अगर बुरा अवेलेबल ना हो तो आप इस तरीके से पेड़ों में डालने के लिए बुरा घर पे भी बना सकते हैं। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे पानी ऑलमोस्ट रिड्यूस हो चुका है। ये सब जो है चीनी ही है मेल्टेड फॉर्म में। तो अब बारीक बारीक झाग इसके ऊपर आना शुरू हो गया है। बहुत ही ज़्यादा गाढ़ी हो चुकी है ये। अब हम इसे और दो तीन मिनट के लिए पकाएँगे, फिर गैस को बंद कर देंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे झाग बड़े बड़े जो बबल्स आ रहे थे वो आना बंद हो चुका है। अब बारीक वाली झाग आना शुरू हो गया है। इसका मतलब हार्डली एक मिनट के अंदर ही इसकी जो चीनी है वो सख्त हो जाएगी, इसका बुरा बनना शुरू हो जाएगा। देख सकते हैं आप कि अब बुरा बन चुका है। तो ये ज़्यादा कड़क ना हो, इसीलिए अब हम इसमें क्या करेंगे, एक चम्मच घी डालेंगे। अब हमने यहाँ पे गैस को बंद कर दिया है। अब हम क्या करेंगे, इसमें घी डालेंगे। घी डालने की वजह से क्या होता है, ये बुरा खुला खुला रहता है, मतलब एक दूसरे को चिपक, चिपकेगा नहीं और इसके बड़े बड़े क्रिस्टल नहीं फॉर्म होंगे, बारीक ही रहेगा ये। अब ये बन चुका है तो अब हम कढ़ाई को उतार देंगे और इसको ठंडा होने देंगे पूरी तरीके से। अब दूध भी हमारा अच्छा खासा रिड्यूस हो चुका है, चलिए चेक करते हैं। देख सकते हैं आप, दूध में बहुत ही बढ़िया से उबाल आ चुका है और ये दूध वो वन थर्ड तक रिड्यूस भी हो चुका है। तो इसी तरीके से अब हम क्या करेंगे, गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे और इसको पकाते रहेंगे। यहाँ पे हम कंटिन्यूसली दूध को स्टर करते हुए इसका खोया बनाएँगे। आप देख सकते हैं मैंने हर एक स्टेज में आपको दिखाया है यहाँ पे कि खोया हमारा कितना बढ़िया बन रहा है और मात्र एक लीटर दूध के साथ ढेर सारा खोया बनता है और बहुत सारे पेड़े भी बनते हैं। तो जब भी आपको पेड़े खाने की इच्छा हो, खोया अवेलेबल ना हो, तो आप दूध के साथ ये मथुरा के पेड़े घर पे आसानी से बना सकते हैं। यहाँ पे खोया हमारा ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है, लेकिन ये हल्का सा पतला है तो इसे मैं थोड़ा सा और गाढ़ा करने वाली हूँ। हाई फ्लेम पे ही पकाऊँगी, कंटिन्यूसली स्टर करते रहना होता है, वरना ये नीचे तली में लग सकता है, जल सकता है, फिर उसकी स्मेल आएगी पेड़ों में। आप देख सकते हैं खोया बहुत ही बढ़िया से पक रहा है। तो फ्रेंड्स, खोया बनाना भी बहुत ही आसान होता है। इस तरीके से फ्रेश खोए से अगर पेड़े बनाएँगे तो बहुत ही बढ़िया टेस्टी बनते हैं ये। मार्केट से ज़्यादा तो घर में पेड़े बनाना आसान भी लगता है और ये टेस्टी भी बनते हैं, क्योंकि घर पे जब जब बनते हैं तो वो हर एक चीज़ ताज़ी होती है, हम अपने हाथों से बनाते हैं। अब आप देख सकते हैं खोया हमारा गाढ़ा हो चुका है। यहाँ पे हम क्या करेंगे, गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे, क्योंकि जब ये ठंडा होगा तो ये और भी गाढ़ा बनता जाएगा। अब ये गाढ़ा खोया बन चुका है। अब हम क्या करेंगे, गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे।
और इस खोया को पूरी तरीके से ठंडा होने देंगे। इसे अब मैं क्या करूँगी, ढक कर रखूँगी। ढक कर रखूँगी तो ये जो खोया है वो सॉफ्ट रहेगा। अब हम चलिए चेक करते हैं, बूरा हमारा ठंडा हो चुका है। बूरा ठंडा हो चुका है, लेकिन कुछ कुछ इसमें चीनी जो हो है वो सख्त हो चुकी है। तो इसे मैं क्या करूँगी, प्लेट में निकालूँगी, क्योंकि हमने ज़्यादा बुरा बनाया है, इतना तो हमें लगने वाला है नहीं पेड़ों के लिए। इसमें से हम कम ही बुरा यूज़ करेंगे। और जो कढ़ाई में चीनी चिपकी है उसका क्या करना है वो आगे मैं आपको वीडियो में दिखाने वाली हूँ। अब इसमें डाल रही हूँ इलायची का पाउडर। वन फोर टीस्पून मैंने इलायची पाउडर इसमें डाल दिया है। इसको मैं एक बार ब्लेंड कर लूँगी मिक्सी के जार में और आधा मिनट तक इसको ब्लेंड करने के बाद इस तरीके से बूरा हमारा तैयार हो चुका है। चलिए अब इस चीनी का क्या करना है वो भी मैं दिखा देती हूँ। अलग से कैरमल के लिए चीनी यूज़ करने की ज़रूरत नहीं। इस कढ़ाई को मैंने रख दिया है गैस के ऊपर। मीडियम फ्लेम पे मैं इसी चीनी को मेल्ट भी करूँगी और इसी के साथ कैरामल भी बनाऊँगी। तो आज की वीडियो में इसी चीनी से कैरामल बनाने का एक मोटिव ये भी था कि ये समस्या हर किसी को आती है जब हम घर पे मथुरा के पेड़े बनाते हैं तो। तो अलग से चीनी यूज़ करने की ज़रूरत नहीं होती। हम कोई भी बर्तन यूज़ करें, नॉन स्टिक का यूज़ करें या स्टील का बर्तन यूज़ करें, चीनी चिपकेगी और थोड़ी सी चीनी बर्बाद भी जाएगी, लेकिन उस चीनी को फेंकना नहीं है, उसी के साथ कैरामल बना सकते हैं। बनाते समय एक बात का खास ख्याल रखना है कि गैस की फ्लेम को लो रखना है। लो फ्लेम पे ही इसे मेल्ट भी करेंगे और इसे कलर आने तक पकाएँगे भी, लेकिन कंटिन्यूसली स्टर भी करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, वरना अगर हम स्टर नहीं करेंगे कैरामल हमारा सख्त भी बनेगा और इसका कलर भी डार्क हो जाएगा। हमें हल्के कलर का कैरामल चाहिए यहाँ पे। अगर आपको डार्क कलर के पेड़े पसंद हो तो थोड़ा सा कैरामल को डार्क कर सकते हैं, लेकिन फिर उसका फ्लेवर थोड़ा सा चेंज हो जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने चीनी को बढ़िया से पिघला भी दिया है, इसका कैरामल भी रेडी हो चुका है और चीनी हमने बिल्कुल बर्बाद भी होने नहीं दी। यहाँ पे कैरामल रेडी हो चुका है। तो इस कैरामल को अब हम डालेंगे खोए में। जो खोया हमारा बन चुका था पहले से ही, ये ठंडा भी हो चुका है। अब इसके ऊपर कैरामल को हम पोर कर देंगे। खोया बहुत ही बढ़िया बन चुका है फ्रेंड्स, इसकी खुशबू पूरे घर में फैली हुई है। अब कैरामल डालने के बाद हम इसको कंटिन्यूसली स्टर करते हुए इसे पकाएंगे। इसमें अभी कलर नहीं है तो इसे हम पकाते रहेंगे जब तक कि इसमें हल्का गोल्डन ब्राउन कलर नहीं आ जाता। और ये कैरामल जो है खोए में डालने के बाद थोड़ा सा सख्त हो जाता है, इसकी गुठलियाँ बन जाती है। तो ये कैरामल खोए के साथ पकेगा तो ये फिर से मेल्ट भी हो जाएगा। अब इसमें ग्लेज लाने के लिए और इसे सॉफ्ट रखने के लिए हमने इसमें एक ही चम्मच प्योर घी डाल दिया है।
अब इसको कंटिन्यूसली स्टर भी करते रहना है और पकाना भी है जब तक कि इसका कलर गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता। लेकिन ये सारी प्रोसेस जो करनी है हमें, वो लो टू मीडियम फ्लेम पे ही करनी है। हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी नहीं पकाना है, वरना हमारी सारी मेहनत बर्बाद हो जाएगी। तो इसीलिए लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे हम पकाते रहेंगे जब तक कि इसमें जो कैरामल डाला है वो पतला हो चुका है। इसको हम गाढ़ा भी करेंगे, कलर भी आने देंगे। और अगर आपको इसमें, इस पेड़ों में ज़्यादा ब्राउन कलर चाहिए तो आप इसे ज़्यादा देर भी पका सकते हैं, हाई फ्लेम पे भी इसे कलर ला सकते हैं। लेकिन मुझे ज़्यादा डार्क कलर पसंद नहीं है, इसीलिए मैंने हल्का गोल्डन ब्राउन कलर आने तक ही इस खोया को कैरामल के साथ पकाया है। और इसकी खुशबू बहुत ही बढ़िया आ रही है, पूरे घर में इसकी खुशबू फैली हुई है। तो ये बहुत ही बढ़िया हमारा खोया अब बन चुका है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे थोड़ी देर के लिए ठंडा करेंगे, क्योंकि गर्मा गर्म हम इसे हैंडल नहीं कर पाएंगे, इसीलिए मैं ढक कर रखूँगी जब तक कि ये हल्का सा गुनगुना ना हो। अब ये मिश्रण जो है थोड़ा ठंडा भी हो चुका है, ठंडा होने की वजह से ये थोड़ा सा सूख भी चुका है, लेकिन इसमें सॉफ्टनेस भी है। तो मैं हाथों से इसको पहले खोल लूँगी, इसको सॉफ्ट बनाऊंगी। इसके बाद हम इसमें बूरा मिलाएंगे जो हमने अभी अभी बना के तैयार किया है। इसमें इलायची का फ्लेवर है, बूरा हमें सारा के सारा नहीं डालना है। ये पेड़े हल्के मीठे होते हैं, ज़्यादा मीठे नहीं होते हैं, इसीलिए हमने थोड़ा सा बूरा बचा कर रखा है। अब बूरा डालने के बाद मैं इसको बहुत ही बढ़िया से मिक्स कर लूँगी हाथों की सहायता से, क्योंकि ये मिश्रण जो है हल्का ल्यूक वार्म है, तो इसकी वजह से बूरा जो है इसमें मेल्ट होना शुरू हो जाता है। अब हम हाथों की सहायता से ही पेड़े बनाएंगे, इसके लिए कोई साँचा यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। और पेड़े कैसे बनाते हैं मथुरा के वो भी आप देख लें। ये हल्के से चौकोर पेड़े होते हैं, देखने में इसका शेप अलग होता है, इसीलिए शायद ये इतने फेमस है। तो अब हम इसी तरीके से सारे पेड़ों को बना लेंगे। यहाँ पे हमारे सारे पेड़े बनकर रेडी हो चुके हैं और ये बहुत ही यम्मी और बहुत ही टेस्टी दिख रहे हैं। अभी से खाने का मन कर रहा है फ्रेंड्स, लेकिन इसे हम सजाएंगे। थोड़ी सी इसके ऊपर बूरा भी छिड़क देंगे, ज़्यादा नहीं छिड़केंगे, ज़्यादा बूरा छिड़केंगे तो ये मीठे हो जाएंगे फिर से। तो हमें बिल्कुल थोड़ा सा बूरा इसके ऊपर छिड़क देना है। मैंने हल्के हाथों से बूरा डालकर इसको अब हम मिक्स कर लेंगे। तो ये छोटी प्लेट पड़ रही है, मैं इसको शिफ्ट करूंगी दूसरी बड़ी वाली प्लेट में और इनको हल्के से मिक्स कर लूँगी। इस तरीके से एक लेयर थोड़ी सी लगनी चाहिए, दिखना चाहिए बूरा इसके ऊपर लगा हुआ है, क्योंकि ये दिखने में तो अच्छे दिखते हैं, खाने में भी टेस्टी लगते हैं। इस तरीके से ऊपर से बूरा लगाएंगे तो, तो लीजिए तैयार है हमारे मथुरा के पेड़े खाने के लिए।
तो फ्रेंड्स, कैसे लगी आपको ये पेड़ों की रेसिपी? है ना बिल्कुल आसान और टेस्टी। इस रेसिपी को आप एक बार तो ज़रूर ट्राई करें। और अगर ये आपको रेसिपी पसंद आई हो, आप मेरे चैनल पर नए हो, अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। सभी सब्सक्राइबर का दिल से धन्यवाद। इसी तरीके से सपोर्ट बनाए रखें। इस मथुरा के पेड़ों की रेसिपी को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर ज़रूर करें, कमेंट करना ना भूलें। अगली बार फिर से मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ। Till then bye.